आखिरी और छोटा सा सवाल दिनेश से लेंगे। दिनेश, लगातार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की हार का जिक्र कांग्रेस को लेकर करा जा रहा है और जो bharat nyay yatra है वो तीनों राज्यों से होकर गुजरेगी। पैंसठ सीटें लोकसभा लोकसभा की इन तीनों राज्यों में आती है जिन्हें कांग्रेस हार चुकी है विधानसभा में। क्या ये मान लिया जाए कि कांग्रेस पूरी तरह से यहाँ परिपक्व चौबीस के लिए नहीं है?
नहीं, कांग्रेस की परिपक्वता यहाँ से लगातार दिखाई दे रही है, क्योंकि जिस तरीके से इंडिया गठबंधन की चार मीटिंग्स हो चुकी हैं, चार मीटिंग में हालांकि कुछ तमाम क्षेत्रीय दल ऐसे हैं जिनके जो है एक आम सहमति बनना अभी बाकी है कि किसके चेहरे पर यहाँ पर आम सहमति बनती नजर आए। क्योंकि ममता बनर्जी की यदि बात कर ली जाए तो ममता बनर्जी ने जो मीटिंग हुई थी पटना में उसमें नीतीश कुमार का नाम लिया था। उसके बाद बेंगलोर की मीटिंग होती है उसमें अरविंद केजरीवाल, माफ़ कीजिए, जो है rahulgandhi को सबका फेवरेट बताती हैं। इसके बाद दिल्ली की मीटिंग जो होती है उसमें मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम पर सहमति नजर आती है। तो कहीं ना कहीं अभी एक फाइनल चेहरा डिसाइड करना यहाँ पर सबसे बड़ी चुनौती बना हुआ है और निश्चित तौर पर आप देखें तो कुछ सीटों का फायदा यहाँ पर जरूर मिलता नजर आएगा यदि rahulgandhi ये बड़ी यात्रा करते हैं। लगभग जो है दो महीने तक ये यात्रा चलेगी और इसमें तमाम तीन सौ पचपन वो सीटें यहाँ पर कवर करने वाले हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस अभी हाल ही में जिन राज्यों में हारी है तो वहाँ भी छवि सुधारने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये ऐसे इलाके हैं छत्तीसगढ़ के जहां पर अभी हाल ही में कांग्रेस पार्टी को विधानसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है और इसी बिंदु को ध्यान में रखते हुए यहां से rahulgandhi जो है आगे आने वाली रणनीति को तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर rahulgandhi कोशिश कर रही हैं और कहीं ना कहीं कांग्रेस को इससे फायदा मिल सकता है, क्योंकि चौदह राज्यों में तीन सौ पचपन लोकसभा सीटें आती हैं जिन पर दो हज़ार उन्नीस में तो कांग्रेस केवल पंद्रह ही सीटें जीत पाई थी, लेकिन क्या ये पंद्रह सीटें यहाँ पर पैंतालीस, पचास, सौ और डेढ़ सौ तक पहुंच पाएगी, ये पूरी तरह से निर्भर करता है कि कांग्रेस bharat nyay yatra के जरिए किस हद तक लोगों से, जनता से और भी ज्यादा करीब से और भी ज्यादा गहराई से जुड़ पाती है। आपकी क्या कुछ राय है कांग्रेस की bharat nyay yatra के ऊपर? क्या ये क्या कारगर साबित दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों के लिए कांग्रेस के लिए हो पाएगी? इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके।